नमस्कार, मैं हेमंत मलिक अपने channel gardening tips by Hemant Malik का आपका फिर स्वागत करता हूँ। दोस्तों, ये जो आप देख रहे हो ना जैद का पेड़, इस जैद के पेड़ को मैंने 6 महीने पहले grow करा था। आज मैं इसका bonsai बनाना बताऊँगा और बताऊँगा कि इसका bonsai किस प्रकार से आप बना सकते हैं। बहुत ईजी पौधा होता है bonsai बनाने के लिए। अगर bonsai बनाने के पौधों की बात करें तो शायद ही सबसे आसान पौधा होता है जिसका आप bonsai बड़े आसानी से बना सकते हैं। तो वीडियो पर बने रहिए, इसकी मत कीजिए। वीडियो अगर आप मेरे चैनल पर मेरी पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक करना, दोस्तों शेयर करना। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले इसको हम गमले से बाहर निकालेंगे। इसको ड्राइवर की मदद से पौधे के नीचे की मिट्टी हल्की कर लीजिए इस प्रकार से। और ये प्लास्टिक के गमले में लगा हुआ है तो इसका तो बहुत आसानी से आप बाहर कर सकते हैं। जब गमले में से बाहर निकालते हैं इसका रूट डैमेज नहीं करना है हमें, तो इसका आप ध्यान रखें। अगर प्लास्टिक का गमला टूट भी जाएगा तो अभी कोई बात नहीं है। तो दोस्तों, ये इसका नीचे का रूट स्ट्रक्चर, इस प्रकार फोटो, इस प्रकार से आप देखिए इसका फोटो कितना सुंदर लग रहा है, रूट स्ट्रक्चर कितना मजबूत है। इसका रूट्स बहुत स्ट्रांग नहीं होता है, तो इसलिए मैंने आपसे कहा था कि पेड़ को जब गमले से बाहर निकालें तो आसानी, बहुत प्रेम से निकालें, रूट को डिस्टर्ब ना करें, क्योंकि रूट इसकी बहुत हल्की होती है। तो इस प्रकार से आप इसको पौधे को बाहर निकालिए। एक bonsai ट्रे ले लेते हैं। ये मेरी bonsai ट्रे, जैसा कि हमेशा होता है कि पहले आप जो ड्रेनेज होल होता है इसको किसी पत्थर की मदद से बंद कर दें। और अगर इसकी मिट्टी की बात करें तो दोस्तों, इसमें मिट्टी में मैंने रेत मिला रखी है। ये जो जैद का पौधा होता है इसको ऐसी मिट्टी चाहिए जिसका पानी बहुत देर तक ना रुके, यानी कि वेल ड्रेन मिट्टी होती है। इसके अंदर मैंने मिट्टी के साथ थोड़ी सी रेत मिला ली है। अब चूंकि हरियाली वाला पौधा होता है तो इसकी फीडिंग के लिए इसमें थोड़ा सा वर्मी कंपोस्ट मिला लीजिए। इसकी एक नीचे तह बना दीजिए इसकी, और इसके बाद इसमें इस पौधे को लगा करके चारों तरफ से मिट्टी से कवर कर दीजिए।
लगता है कि शायद मिट्टी ज़्यादा होगी नीचे बेस, इसको हल्का कर लेते हैं। दोस्तों इसके बाद इसको बॉन्साई शेप देने के लिए इसकी करते हैं ब्रांच प्रूनिंग। तो ब्रांच कट करके, तो दोस्तों अगर आप इसका सीधा बॉन्साई बना रहे हैं यानी कि कर्व ना हो, तो आप इसकी जो ब्रांचेज है उसको इस हिसाब से काटिए कि जिधर को आप इसको grow करना चाहते हैं। और अगर आपको कर्व देना है तो ब्रांच को ऑल्टरनेट वे में काटिए। इस प्रकार से दोस्तों इसकी ब्रांच पूरी कर लीजिए। अब चूंकि आज इसको रिपोर्ट कर रहा है तो दोस्तों इसको पानी भी देना। अब पानी देते समय आप इसे विशेष ध्यान रखें कि इसको बहुत ज़्यादा पानी जरूरत नहीं पड़ती है। अगर आप इसका तना मोटा करना चाहते हैं तो घर में जो कॉफ़ी का पाउच होता है ना, एक पाउच कॉफ़ी का खोलिए, इस प्रकार से पानी में मिला लीजिए सारे को इसे, और इस पानी को महीने में एक बार, सिर्फ एक बार आपको इस पौधे में देना, इससे इसका तना मोटा हो जाएगा। तो चूँकि आज रिपोर्ट कर रहा है तो पहली बार इसको तब तक पानी देना होता है कि जब तक कि सारा वाटर ड्रेनेज होल के थ्रू बाहर ना चला जाए। इसके बाद आप इसको ऐसी स्थान पर रखिए जहाँ पर इसको भरपूर धूप होती हो। सेमी शेडी एरिया में बिल्कुल ना रखें, इसकी ग्रोथ धूप में अच्छी होती है। और पानी इसको कम देना होता है। पानी आप इसको 5 से 7 दिन में सिर्फ एक बार दें।
तो दोस्तों ये थी मेरी वीडियो कि आप किस प्रकार आसानी से अपने jade plant का एक bonsai तैयार कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ ये वीडियो छोटी सी आपको पसंद जरूर आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ फिर किसी अगली वीडियो में। तब तक खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, गार्डनिंग करते रहिए। Thanks for watching, bye.